नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक कुमार और Magnet Brains के प्लेटफॉर्म ntse पे आप लोगों का स्वागत करते हैं। तो पूरी टीम आप लोगों के साथ में है, पूरी टीम, और पूरी टीम बोले तो पूरी टीम फैकल्टीज जो पूरे ntse आप लोगों को टीच कर रहे हैं stage 1, तो पूरी टीम और आप लोग मिलके ntse हम लोग क्रैक करेंगे, भीड़ में से अलग अपने आप को दिखाने वाले हैं। तो फाइनली इस वीडियो में हम क्या कवर कर रहे हैं, तो इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं dpq और टॉपिक है हमारा number test. तो number test की जो आपने मेन पूरी वीडियो वॉच की है, उसके बाद आप लोग जब गए होंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से एक लिंक आप लोगों ने डाउनलोड किया होगा, ऐसी मेरी उम्मीद है, ठीक है। और वो जो पेपर आपके सामने आया 10 क्वेश्चंस का, आपने वो सॉल्व किया होगा। तो अगर आपने वो सॉल्व कर लिया है तो इस वीडियो को देख के आप अपने सॉल्यूशंस को क्रॉस चेक करिए, और अगर नहीं किया अभी तक तो इस वीडियो को आगे सुनने से पहले आप पहले मेन वीडियो को सुनिए जो number test से रिलेटेड मेन वीडियो थी, ठीक है, पूरा देखिए, क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व करिए जो मैंने आप लोगों को शीट प्रोवाइड की है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारी इस शीट का क्या था, तो पहली, पहला क्वेश्चन जो था वो था इन द सीरीज 7 8 9, ये पूरी एक सीरीज दी है, नंबर की सीरीज दी है, which figure have equal frequency. Equal frequency, frequency का मतलब जो चीज फ्रीक्वेंट है, जो चीज बार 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 आ रही है, ठीक है, और सिमिलर है, सिमिलर नंबर ऑफ टाइम्स आ रही है, ठीक है। तो इस पूरी सीरीज में ऐसी कौन सी वैल्यू है जो कि सिमिलर नंबर ऑफ टाइम्स आ रही है। अब देखो ऑप्शंस यहां पे बहुत अच्छी हेल्प करते हैं, तो एक टिप और ट्रिक ऐसा मान लो कि आप जब ऑप्शंस को देखेंगे तो आप देखेंगे कि 2 जो है दो ऑप्शंस में दिया है, 3 जो है अगेन दो ऑप्शंस में है, 4 यहाँ पे एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। तो 4 एक ही ऑप्शन में दिया है, तो मैं क्यों ना 4 को पकड़ लूं। देखिएगा अगर मैं 4 को चेक करता हूं तो यहां पर आपका जो 4 आपको दिख रहा है वो पूरी सीरीज के अंदर 1, 2 और 3, 4 कितनी बार है, 3 टाइम्स है, और कहीं 4 नहीं है। इसका मतलब जो इसमें लिखा हुआ है 2 एंड 5 वो भी 3 टाइम्स होना चाहिए। तो 2 को जब मैं देखूंगा तो 2 जो है ये सिर्फ 2 बार यहाँ पे मुझे दिख रहा है, नहीं 3 बार दिख रहा है, तो 2 भी मुझे यहाँ पे 3 बार दिख रहा है। और 5, 5 को चेक कर लेते हैं तो 1 और यहाँ पे 2, तो 5 से 2 बार दिख रहा है, जबकि 2 और 4 3 टाइम्स दिख रहा है। इसका मतलब ये वाला ऑप्शन तो नहीं है। इक्वल नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसीज होनी चाहिए। चलिए मैं दूसरे ऑप्शंस को देखता हूं, तो 2 5 3, देखो 2 एंड 5 में तो यहीं पे मैंने चेक कर लिया कि 5 था 2 टाइम्स और 3 जो, अ, 2 जो था वो था 3 टाइम्स, तो इसका मतलब 2 एंड 5 वाले ऑप्शन जहां दिए हैं उनको क्रॉस कर दो। देखो 2 एंड 5 यहां पे भी क्रॉस हो गया, यहां पे भी क्रॉस हो गया। अब 5 यहां पर है तो 3 और 7 को आप चेक कर लो। 3 और 7 को हम चेक कर लेते हैं, तो यहां पे 3 और 7 को हम चेक करते हैं। देखो 1, ठीक है, फिर यहां पे 3 दिया है एक ही बार, बस पूरी सीरीज में 3 दिया है एक बार, जबकि 5 दिया है यहां पे 2 बार, ठीक है। तो इसका मतलब ये ऑप्शन भी गलत, इसका मतलब इसका आंसर है डी।
इसका आंसर है डी। देखो मैंने कितनी जल्दी आंसर दे दिया बिना चेक किए, ठीक है, क्योंकि ऊपर के तीनों तो गलत हैं, जब ऊपर के तीनों गलत हैं तो चौथा ही ऑप्शन होगा। चेक करना है, चेक कर सकते हो, चेक कर लेते हैं। देखो कैसे चेक करेंगे भाई, देखो एट को अंडरलाइन कर रहा हूं, एट एट और बस एट दो बार है, सिक्स सिक्स कितनी बार है, एक और यहां पे दो, सिक्स भी दो बार है, पांच कितनी बार है, तो पांच हमने देखा, पांच भी दो बार ही आया था। तो पूरी सीरीज में एट सिक्स फाइव जो है ये सिमिलर नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसीज, मतलब इसका जो इक्वल नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसीज है ये कितनी फ्रीक्वेंट है, इक्वल है, दो दो बार आई है, ठीक है। तो मैं कहूंगा eight six five D option is the right option. Question number one का आंसर है डी, चेक कर लेते हैं। यस, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर आपका डी आया है। तो इतने अच्छा क्वेश्चन था, इजी क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर टू पे देखिएगा, टू क्वेश्चन क्या बोल रहा है, how many six are there in the following number sequence. तो सिक्स को मार्क कर लेते हैं, एक दो तीन चार और पांच और यहां पे ये छह। तो सिक्स और कहीं तो नहीं है, अंडरलाइन ऐसी जगह कि मैंने ना किया हो तो अंडरलाइन मैंने हर सिक्स के नीचे कर लिया है। यहां पे बोला था how many six are there in the following number sequence which are immediately preceded by nine, जिनके आगे नाइन हो, तो नाइन हो, ये नाइन सिक्स है, यहां पे क्रॉस हो जाएगा, यहां पे क्रॉस हो जाएगा, ये नाइन सिक्स है, तो ये है नाइन सिक्स, ये है नाइन सिक्स, यहां पे भी नाइन सिक्स है और यहां पे भी नाइन सिक्स है, ठीक है। But not immediately followed by four, उसके आगे फोर नहीं होना चाहिए, but not immediately followed, not immediately followed by four. तो यहां पे फोर नहीं है, यहां पे फोर है, ये क्रॉस हो जाएगा, यहां पे फोर नहीं है, यहां पे फोर है, सिक्स के बाद फोर है तो ये भी क्रॉस हो गया। तो ऐसा जो कि कंडीशन दी है उसको सेटिस्फाई कौन करवा रहे हैं, सिर्फ दो जगह पे सेटिस्फाई हो रहा है। मैं कहूंगा इसका आंसर है बी, टू। तो देखो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बी आया। क्लियर कर लेते हैं, क्वेश्चन चेक कर लेते हैं। यस, देखो टू आया, बी ऑप्शन, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से दो क्वेश्चन हमने कर लिए। थर्ड क्वेश्चन आप देखिए, थर्ड क्वेश्चन क्या है, in the following series of the numbers find out how many times one, three and seven have appeared together. ठीक है, seven being in the middle and one and three on either side of seven. One और थ्री के बीच में सेवन आना चाहिए, ठीक है। In the following series of numbers find out how many times one three seven have appeared together. लेकिन कंडीशन क्या दी है, कंडीशन दी है ये कि सेवन हर बार वन या थ्री के बीच में आना चाहिए, या तो ऐसा होना चाहिए या होना चाहिए थ्री सेवन वन। तो हमेशा सेवन बीच में होना चाहिए, वन और थ्री जो है इधर साइड पे होने चाहिए। तो ऐसे पेयर्स आपको ढूंढने, चलो ढूंढ लेते हैं। देखना सेवन या बीच में है बट नाइन और थ्री है आगल बगल, तो ये तो कैंसिल हो गया। यहाँ पे वन सेवन थ्री है, यस ये ओके है। यहाँ पे सेवन वन सेवन है तो ये वाला पेयर क्रॉस हो गया, ठीक है। यहाँ पे मिडिल में सेवन है तो वन सेवन थ्री ये है, यहाँ पे मिडिल में सेवन है बट अगल बगल में फाइव है तो ये क्रॉस हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पे सेवन है, सेवन के अगल बगल में सेवन एंड वन है तो ये क्रॉस हो गया। इस सेवन के अगल बगल में थ्री एंड सेवन है तो ये भी क्रॉस हो गया। और यहाँ सेवन है बट यहाँ पे वन और थ्री इधर साइड पे लगे हुए हैं तो ये भी ओके है। तो कितने टिक दिख रहे हैं? एक दो तीन, मैं कहूँगा थ्री, मतलब ए ऑप्शन। ए ऑप्शन को टिक करिए, आगे चलिए। देखिए कितना आसान था, क्या बोला था, यहाँ तो वन सेवन थ्री होना चाहिए या थ्री सेवन वन होना चाहिए, तो थ्री सेवन वन वाला भी ऑप्शन नहीं दिख रहा है, यहाँ पे थ्री सेवन सेवन दिया था, ठीक है। और कहीं पे हमने जो क्रॉस किया तो ठीक है, इसका आंसर फाइनली क्या आ रहा है, इसका आंसर हमारा आ गया है थ्री, मतलब ए ऑप्शन। बोर्ड को करते हैं क्लियर, ए ऑप्शन। देखिएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर ए आ रहा है। तो तीन क्वेश्चन हो गए। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, board clear, clear, question number fourth ये रहा। इन द सीरीज सिक्स फोर वन, ये पूरी सीरीज दी है, how many pairs of alternate numbers have a difference of two. ठीक है, अब देखो क्या बोल रहा है सवाल में, थोड़े से अलग वैरायटी है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, हाउ मेनी पेयर्स, पेयर्स मतलब जहाँ पे दो दो होते हैं, ठीक है। तो how many pairs of alternate numbers have a difference of two, जिनका डिफरेंस टू आ रहा है। तो ऐसे हम मार्किंग करना चालू करते हैं। अब देखना alternate, how many pairs of alternate numbers, numbers कैसे होने चाहिए, ऑल्टरनेट नंबर्स होने चाहिए। ऑल्टरनेट नंबर बोले तो कैसे होता है, देखो वन टू थ्री, तो ऑल्टरनेट नंबर है वन एंड थ्री, ठीक है ना, बीच में टू रह गया, ठीक है। फिर उसके बाद थ्री फोर फाइव, तो ऑल्टरनेट नंबर है three and five, two and four, ये ऑल्टरनेट नंबर है। तो ऑल्टरनेट नंबर्स बोले, how many pairs of alternate numbers have a difference of two, जिनका डिफरेंस टू है। तो ऑल्टरनेट नंबर्स देखो सिक्स के बाद वन है बट डिफरेंस क्या है, टू नहीं है। वन के बाद टू है, डिफरेंस क्या है, टू नहीं है। टू एंड सेवन डिफरेंस टू नहीं है, सेवन एंड टू डिफरेंस टू नहीं है, टू एंड फाइव डिफरेंस थ्री है, फाइव एंड एट डिफरेंस नहीं आ रहा टू का, एट एंड टू डिफरेंस नहीं आ रहा, टू एंड सेवन डिफरेंस नहीं आ रहा, सेवन एंड फोर डिफरेंस नहीं आ रहा, ठीक है, सेवन एंड फोर का डिफरेंस टू नहीं आ रहा, ठीक है, फोर एंड थ्री डिफरेंस वन आ रहा है, three and eight, three and eight में भी डिफरेंस टू नहीं आ रहा। फिर ऑल्टरनेट चेक करते हैं, देखना फोर और टू में डिफरेंस एट आ रहा है, तो सॉरी टू आ रहा है, डिफरेंस टू आ रहा है, तो मैं इसको ब्लू से मार्किंग कर रहा हूं। देखिएगा फोर एंड टू में डिफरेंस टू का है, टू एंड एट में नहीं है, एट एंड फोर में नहीं है, फोर एंड वन में नहीं है, वन एंड थ्री में डिफरेंस टू है, ठीक है, थ्री एंड सिक्स में नहीं है, सिक्स एंड वन में नहीं है, वन एंड वन में नहीं है, वन एंड वन में नहीं है, वन एंड टू में नहीं है, टू एंड सिक्स में नहीं है। तो ऐसे सिर्फ हमें दो ही पेयर मिल रहे हैं। मेरा आंसर है इसका टू, बी ऑप्शन। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर है बी।
क्या बी है? यस, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर बी आ रहा है टू। क्लियर है ये चीज। तो इस प्रकार से चौथा क्वेश्चन भी हमने कर लिया। ऑल्टरनेट नंबर्स देखने थे जिनका डिफरेंस टू था, तो ऐसे दो ही पेयर थे जहां पे डिफरेंस टू था। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा। How many even numbers are there in the following sequence of numbers? कितने इवन नंबर्स हैं in the following sequence of numbers which are immediately followed by an odd number? Even number के आगे एक ऑड नंबर होना चाहिए, इस तरह की कंडीशन बोल रहा है। As well as immediately preceded by an even number, और इधर इवन होना चाहिए। तो इस तरीके का पेयर जहां बनता हुआ दिख रहा है वो आपका जवाब है। चलो वो भी चेक कर लेते हैं। देखिएगा अब एट एक इवन नंबर है, सिक्स एक इवन नंबर है, बट सेवन जो है ये एक ऑड नंबर है, तो एक पेयर तो हमें मिल गया। ब्लू पेन से मैं मार्किंग करता चल रहा हूं, देखिएगा। देखिए उसके बाद यहां पे सिक्स सेवन सिक्स नहीं, फिर इसके बाद सेवन सिक्स एट नहीं, फिर इसके बाद six eight nine, yes even even odd, फिर एट नाइन थ्री नहीं, नाइन थ्री टू नहीं, फिर थ्री टू सेवन नहीं, टू सेवन फाइव नहीं, टू सेवन फाइव के बाद सेवन फाइव थ्री भी नहीं, फाइव थ्री फोर भी नहीं, थ्री फोर टू भी नहीं, थ्री फोर टू के बाद फोर टू टू है। तो देखो इवन है, इवन है, बट इवन है, ऑड नहीं है। फिर टू टू थ्री, तो एक पेयर ये बन रहा है। फिर इसके बाद टू थ्री फाइव नहीं, थ्री फाइव फाइव नहीं, फाइव फाइव टू नहीं, फाइव टू टू नहीं, टू टू एट, ये एक पेयर दिख रहा है, इवन इवन, अच्छा फिर इवन आ गया तो ये भी नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद टू टू एट के बाद टू एट वन, तो ये बन रहा है यहाँ पर, ठीक है, टू एट वन। फिर टू एट वन के बाद eight one one, one one nine, one nine, तो यहाँ पे फाइनली एक दो तीन चार, यहाँ पे मुझे चार पेयर दिख रहे हैं। तो मेरा जवाब वन थ्री फाइव दिया है, बट मुझे सिर्फ चार ही दिख रहे हैं, तो एक लास्ट ऑप्शन दिख रहा है नन ऑफ दीज, इसका मतलब इसका आंसर है D, none of these. Check करें क्या आंसर नन ऑफ दीज है? Yes, answer none of these है। क्वेश्चन नंबर फाइव में आंसर क्या आया? नन ऑफ दीज। क्या बोला था आपको? बोला था जो आपको ढूंढना है वो था even even odd, even even odd वाले सिर्फ चार पेयर ऐसे मुझे दिख रहे थे। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव भी यहां पे हो गया है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। सिक्स क्वेश्चन क्या कह रहा है? ये कह रहा है आपको एक सीरीज दी है, how many odd numbers are there, कितने ऑड नंबर्स हैं, ठीक है, there in the sequence which are immediately followed by an odd number. तो ये पेयर आपको ढूंढना है, ठीक है, ऑड ऑड का पेयर ढूंढना है। चलिए ऑड ऑड का पेयर ढूंढते हैं। देखिएगा फाइव वन ऑड, ठीक है, वन फोर नहीं, फोर सेवन नहीं, सेवन थ्री ऑड, ठीक है, सेवन थ्री के बाद थ्री नाइन अगेन ऑड, ठीक है, फिर उसके बाद नाइन एट नहीं, एट फाइव नहीं, five seven again odd, seven two नहीं, टू सिक्स नहीं, सिक्स थ्री नहीं, थ्री वन, थ्री वन ऑड, One five odd, five eight नहीं, एट सिक्स नहीं, सिक्स थ्री नहीं, थ्री एट नहीं, एट फाइव नहीं, फाइव टू नहीं, टू टू नहीं, टू फोर नहीं, फोर थ्री नहीं, थ्री फोर नहीं, फोर नाइन नहीं, नाइन सिक्स नहीं। तो यहाँ पे कितने पेयर मिले मुझे? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। तो मैं कहूँगा सिक्स, तो मोर देन फोर, यहाँ पे चार से ज्यादा पेयर छह बन रहे हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर है मोर देन फोर, मतलब डी ऑप्शन। बोर्ड करते हैं क्लियर और चेक करते हैं। यस, क्वेश्चन नंबर सिक्स का भी आंसर हमारा आ रहा है मोर देन फोर। एक छोटी सी वीडियो, एक प्यारी सी वीडियो आपके साथ है, वीडियो के साथ बने रहिए। छह क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको मिल चुके हैं। सेवेंथ क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखिएगा। चलिए सेवेंथ क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या है? Series this, how many even numbers are there, कितने इवन नंबर्स हैं in the sequence which are immediately preceded, preceded मतलब इधर की बात होती है, ठीक है, immediately preceded by an odd number but immediately followed by an even number. इस प्रकार का आपको कॉम्बिनेशन इस सीरीज में देखना है। चलिए मार्किंग करना चालू करते हैं। ऑड इवन इवन क्या, ठीक है, तो five is an odd but one and four दोनों इवन नहीं है, ठीक है, तो ये नहीं बन रहा, तो फाइव यहाँ पे हट गया। अब वन के साथ देखिएगा, वन फोर सेवन तो ऑड नहीं, फिर फोर सेवन थ्री, फोर देखो ऑड इवन इवन नहीं था, ठीक है, फिर फोर के साथ देख रहे हैं तो इवन ऑड ऑड, ठीक है, तो हमें देखना ऑड इवन इवन, तो फोर के साथ भी नहीं बन रहा। Seven is an odd number, three is again an odd number, ठीक है, तो सेवन के साथ नहीं बन रहा। Three nine eight, three is an odd but nine एक ऑड नहीं है, ठीक है, मतलब नाइन एक ऑड है बट मुझे इवन देखना, इवन नहीं है तो थ्री के साथ नहीं बन रहा। अब देखो नाइन एट फाइव को चेक करते हैं, nine is an odd, eight is an even, five again an odd, तो नाइन के साथ नहीं बन रहा। एट फाइव सेवन को चेक करिएगा, एट के साथ भी नहीं बन रहा। फाइव फाइव के साथ चेक करिएगा तो फाइव एक ऑड है बट सेवन नहीं है, मतलब सेवन इवन नहीं है, ठीक है, सेवन अगेन ऑड है, टू इवन है, सिक्स इवन है, तो यहाँ पे मैं गोला घुमा देता हूं, ठीक है, तो सेवन टू सिक्स का पेयर बन रहा है। फिर टू ऑड नहीं है तो हटा दो, सिक्स ऑड नहीं है, थ्री ऑड है, वन और फाइव नहीं है तो थ्री के साथ नहीं बन रहा। वन फाइव एट देखो तो वन फाइव एट में वन ऑड है बट फाइव इवन नहीं है तो वन के साथ नहीं बन रहा। फाइव ऑड है, एट इवन है, सिक्स इवन है, तो फाइव एट सिक्स बन रहा है, ठीक है। एट एक इवन है, ऑड नहीं है, ठीक है, सिक्स एक इवन है, थ्री एक ऑड है, तो थ्री एक ऑड है, एट इवन है बट फाइव नहीं है तो थ्री के साथ नहीं बन रहा, ठीक है। फिर एट के साथ चेक करो, एट तो वैसे भी इवन है तो हटा दो, फाइव ऑड है, इवन है, इवन है, तो फाइव डबल टू बन रहा है। फिर two two four even even even, तो टू के साथ नहीं बन रहा। फिर two four three even even odd नहीं बन रहा। फोर के साथ फोर इवन है, हटाओ, थ्री ऑड है, फोर इवन है, नाइन जो है ये अगेन ऑड है, तो थ्री के साथ नहीं बन रहा। फोर इवन है, फिर 96 का तो पेयर ही नहीं बन सकता, तो इसका मतलब हमने कहाँ का अंडरलाइन गोला किया, एक दो तीन, मेरा आंसर है सी ऑप्शन थ्री, ठीक है। थ्री पेयर्स हैं जो इस चीज को, इस कंडीशन को सेटिस्फाई करा रहे हैं। आंसर चेक कर ले, चलो बोर्ड किया क्लियर, आंसर चेक कर लेते हैं। थ्री आ रहा है, यस, क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर थ्री आ रहा है। तो सात क्वेश्चन हमारे हो गए हैं। मूव करते हैं एट्थ क्वेश्चन की तरफ। एट्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है? एट्थ क्वेश्चन अगेन कह रहा है आपको एक सीरीज दी है, how many odd numbers are there in the sequence, कितने ऑड नंबर्स हैं इस सीक्वेंस में, ठीक है, which are immediately preceded, which are immediately preceded and also immediately followed by an even number. तो यहां पे भी इवन और यहां पे भी इवन, इस तरह के कॉम्बिनेशन को फाइंड करना है। चलिए इसको भी कर लेते हैं। इवन ऑड इवन का कॉम्बिनेशन कहां बन रहा है, तो इवन नहीं, ठीक है, तो देखो यहां पे इवन नहीं है, ऑड है, ये भी ऑड है, यहां पे फोर इवन है, ठीक है, बट सेवन जो है, सेवन जो है ये ऑड है, even odd even, sorry even odd odd आ रहा है, तो फोर के साथ भी नहीं बन रहा। सेवन को चेक करिएगा, सेवन अगेन एक ऑड नंबर है, ठीक है, हटा दो। थ्री, थ्री अगेन एक ऑड नंबर है, नाइन अगेन एक ऑड नंबर है, एट एक इवन नंबर है, फाइव एक ऑड नंबर है, इवन ऑड ऑड, ठीक है, तो एट के साथ नहीं बन रहा। फाइव सेवन टू को चेक कर लेते हैं, तो फाइव नहीं, फिर सेवन के साथ, तो सेवन जो है ये ऑड है, हटा दो। टू जो है इवन है, सिक्स भी इवन है, तो सिक्स भी इवन है, तो इवन ऑड ऑड सिक्स के साथ भी नहीं बन रहा। ऑड ऑड तो थ्री के साथ भी नहीं बन रहा, ऑड ऑड नहीं बन रहा, फाइव के साथ ऑड नहीं बन रहा, एट एक इवन है, सिक्स जो है ये एट के साथ भी नहीं बन रहा, ठीक है, सिक्स, सिक्स जो है ये इवन है, थ्री ऑड है, अगेन एट इवन है, तो सिक्स थ्री एट का कॉम्बिनेशन हो रहा है, एक ही पेयर मिला अभी तक। अब थ्री के साथ देखते हैं, थ्री के साथ नहीं बन रहा क्योंकि इवन चाहिए मुझे पहले, एट एक इवन है, फिर फाइव एक ऑड है और टू एक इवन है, तो एट फाइव टू का पेयर बन रहा है, क्लियर है। फिर फाइव के साथ चेक करना तो फाइव के साथ नहीं बन रहा, टू एक इवन है, फिर इवन आ गया, नहीं बन रहा, टू एक इवन है, फोर एक इवन है, टू के साथ नहीं बन रहा, फोर एक इवन है, थ्री एक ऑड है, फोर एक इवन है, तो फोर थ्री फोर वाला कॉम्बिनेशन बन रहा है। थ्री ऑड है, ठीक है, नहीं बन रहा, फोर इवन है, नाइन जो है ये ऑड है, सिक्स इवन है, तो एक पेयर ये बन रहा है। तो जहां जहां मैंने लाइन खींची है उसको काउंट करना है, कितनी लाइंस है, एक दो तीन चार, चार लाइन है, मेरा आंसर है फोर, मतलब डी ऑप्शन, तो इसका आंसर है डी। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर है डी। बोर्ड करते हैं क्लियर, चेक कर लेते हैं, डी है, यस, क्वेश्चन नंबर एट का आंसर डी है।
इस प्रकार से आपने आठ क्वेश्चन पूरे सॉल्व कर लिए। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ। नाइन्थ क्वेश्चन क्या है ये भी देखिएगा। In the following series how many such odd numbers, how many such odd numbers are there which are divisible by three, जो कि थ्री से डिविजिबल हैं और फाइव या फाइव से हैं, ठीक है। उसके बाद then followed by odd number, इसके आगे एक ऑड नंबर होना चाहिए, ठीक है, and then also followed by even numbers, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, in the following series how many such odd numbers are there which are divisible by three और फाइव, या तो थ्री से या फाइव से होने चाहिए, then followed by odd number, उसके आगे एक ऑड नंबर होना चाहिए, and then also followed by even number, और फिर उसमें आगे फॉलोड होने चाहिए इवन नंबर। तो ऐसे ऑड नंबर जो थ्री और फाइव से डिविजिबल हो। चलो ऐसे ऑड नंबर, ठीक है, ऑड नंबर्स पहले हम देख लेते हैं। फाइव से डिविजिबल होने वाले कितने हैं पहले मैं उनको टिक कर रहा हूं। देखिएगा फाइव से डिवाइड होने वाला पच्चीस दिख रहा है, पैंतीस दिख रहा है, बीस दिख रहा है, जीरो फाइव यूनिट प्लेस देख रहा हूं मैं और कुछ नहीं कर रहा, ठीक है। Forty six, forty seven, forty eight, nine, fifty, fifty two, fifty four, fifty five, तो ये सारे वो नंबर हैं जो कि पांच से डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है। ऑड नंबर है क्या, तो पच्चीस, यस पच्चीस एक ऑड नंबर है, थर्टी फाइव एक ऑड नंबर है, बट ट्वेंटी एक इवन नंबर है, हटा दो। फोर्टी फाइव एक ऑड नंबर है, फिफ्टी, फिफ्टी, फिफ्टी एक इवन नंबर है, क्रॉस कर दो। फिफ्टी फाइव ये एक ऑड नंबर है, ठीक है। तो मैंने अभी क्या किया, मैंने उनको टिक किया है जो कि पांच से डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है। अब इनके आगे मुझे ये चेक करना है कि कोई ऑड और फिर इवन दिख रहा है क्या, तो जो टिक किए हैं उनको मैं देख रहा हूं। तो पच्चीस के आगे अट्ठारह दिख रहा है, ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। पैंतीस के आगे बीस दिख रहा है, ऑड नहीं है, ठीक है, ऑड होना चाहिए। फिर पैंतालीस के आगे छियालीस दिख रहा है, इवन दिख रहा है, इसको भी काट दो। पचास तो वैसे ही कटा हुआ था, पचपन के आगे छप्पन दिख रहा है, फिफ्टी सिक्स, तो ये एक इवन है, ये भी काट दो। तो फाइव के साथ डिवाइड होने वाला ऐसा कोई पेयर नहीं है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, हम चेक करते हैं, यहाँ पे बोर्ड कर दिया क्लियर, फिर हम चेक करते हैं थ्री के साथ कौन कौन से डिवाइड हो रहे हैं। तो यहाँ पे ट्वेल्व थ्री के साथ डिवाइड हो रहा है, ट्वेंटी वन हो रहा है, थ्री हो रहा है, पांच छह सात नौ अठारह हो रहा है, आठ बीस चार तीन ये ऐड डिवाइड हो रहा है थ्री से, चार और पांच ये डिवाइड हो रहा है थ्री से, ठीक है। मैं क्या कर रहा हूं, मैं दोनों डिजिट्स को ऐड करता जा रहा हूं, ठीक है। वो थ्री के टेबल में आ रहे हैं तो मैं बोल रहा हूं थ्री से डिविजिबल है, तो मैं थ्री के साथ भी चेक कर रहा हूं कॉम्बिनेशन। यहाँ पे दस सम आ रहा है, यहाँ पे ग्यारह सम आ रहा है, यहाँ पे फोर्टी एट मतलब बारह का सम आ रहा है, ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा। नाइन थ्री से डिवाइड हो जाएगा। फिफ्टी नहीं होगा, सात, पाँच और चार नौ, ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा। टेन, फाइव और सिक्स, ये इलेवन दे रहा है। तो यहाँ पे थ्री से डिवाइड होने वाले मैंने टिक कर दिए। अब वो थ्री से तो डिवाइड हो और वो ऑड नंबर हो, ठीक है, ऑड नंबर हो, तो 12 एक इवन नंबर है, क्रॉस कर दो, 21 ऑड है, 3 ऑड है, 18 एक इवन है, 21 ऑड है, 45 ऑड है, 48 इवन है, 9 ऑड है, 54 एक इवन है। तो अब क्या क्या टिक आपको दिख रहा है? आपको वो नंबर टिक दिख रहे हैं जो थ्री से डिवाइड हो सकते हैं और ऑड है, ठीक है। अब क्या ये टिक किए हुए वालों के आगे कोई ऑड नंबर लिखा है? तो देखो 21 के आगे 3 लिखा है, यस लिखा है। उसके बाद हमें बोला है उसके आगे एक इवन होना चाहिए, ठीक है, ऑड भी फॉलो होना चाहिए, इवन भी फॉलो होना चाहिए, ठीक है। तो 21 के आगे 3 लिखा है, तो यहाँ पे एक ऑड दिया है, बट 25, 25 अगेन इवन नहीं है, तो 21 क्रॉस हो जाएगा, ठीक है। अब 3 को चेक करते हैं, 3 के आगे 25 लिखा है, ये एक ऑड नंबर है, 25 के आगे इवन लिखा हुआ है, इवन है, 18 लिखा है, तो 3 25 18 ऐसा हमें केस दे रहा है, ठीक है। आगे और चेक कर लेते हैं, 21 के आगे एक ऑड नंबर है और एक इवन नंबर है, इसका मतलब ये भी एक पेयर फॉर्मेशन कर रहा है। फिर 45 को चेक करिएगा, 45 के आगे इवन नंबर है, ठीक है, हमें ऑड चाहिए, 9 के आगे इवन नंबर है, ऑड नहीं है, तो ऐसे सिर्फ हमें यहाँ पे दो पेयर दिख रहे हैं। मैं कहूँगा इसका आंसर है सी टू, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में आंसर आएगा सी। बोर्ड चेक कर लेते हैं, देखिएगा, यस क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर हमारा आया सी। तो इतना अच्छा क्वेश्चन था, थोड़ा सा अलग वैरायटी दिखा जो आपको थ्योरी में नहीं दिखा था, बट कहीं ना कहीं थ्योरी में पढ़ाई हुई चीजें यहाँ पे पूरी यूज हो रही हैं। क्लियर है? चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ। लास्ट क्वेश्चन क्या है इस वीडियो का वो भी देखिएगा। चलिए टेंथ क्वेश्चन कह रहा है in the following number sequence how many such even numbers, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इवन नंबर्स की बात हो रही है, how many such even numbers are there which are exactly divisible by its immediate preceding number. Immediate preceding number मतलब यहाँ पे जो नंबर लिखा हुआ है, ठीक है, उससे ये डिवाइड हो जाए। तो यहाँ पे एक इवन नंबर जो अपने प्रीसीडिंग नंबर से डिवाइड हो जाए but not exactly divisible by its immediate following number, इस नंबर से डिवाइड नहीं होना चाहिए। इस तरीके का आपको यहाँ पे सर्च करना है। देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वैरायटी मैं कहूँगा डिफरेंट नहीं है, बट आपको प्रीसीडिंग और इमीडिएट फॉलोइंग नंबर इन मतलब पता होना चाहिए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं थ्योरी में पढ़ाई हुई चीजें ही यूज हो रही हैं, बस ये कंडीशन फॉलो करवानी है हमें, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं एक काम करता हूं, सारे इवन नंबर्स को मैं टिक कर लेता हूं, ठीक है। तो इस पूरी सीरीज के अंदर इवन नंबर्स 8 है, 4 है, टू है, एट है, फोर है, एट है, फिर फोर है, टू है और यहाँ पे फिर से एट है और टू है। तो ये सारे वो टिक हैं जो इवन नंबर्स हैं। ये डिविजिबल होने चाहिए आगे वाले नंबर से, आगे वाले नंबर से डिविजिबल होने चाहिए। तो एट थ्री से डिविजिबल नहीं है, एट थ्री से डिविजिबल नहीं है, तो क्योंकि एट थ्री से डिविजिबल नहीं है तो मैं एट को काट दूंगा, ठीक है। डिवाइड किससे होना चाहिए? आगे लिखे हुए नंबर से। तो एट थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा, बट फोर एट से डिवाइड हो रहा है, फ्रैक्शन में आंसर आएगा, ठीक है, बट वो आगे वाले नंबर से डिवाइड नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इधर लिखे हुए नंबर से डिवाइड नहीं होना चाहिए। तो यहां पे अगर मैं फोर डिवाइडेड बाय एट करूं तो ये आता है टू बाय फोर, मतलब वन बाय टू, और ये वन से भी डिवाइड हो रहा है, इस कारण मैं फोर को कट लगा दूंगा। टू जो है ये सेवन से डिवाइड नहीं हो रहा तो ये टू कट जाएगा। ये जो एट है ये टू से डिवाइड हो रहा है तो ये एट टू से डिवाइड हो रहा है और थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा, तो एट टू से डिवाइड हो रहा है, थ्री से नहीं हो रहा, तो यस ये सेटिस्फाई हो रहा है। कौन सा? एट्थ वाला, टू एट थ्री वाला सेटिस्फाई हो रहा है, तो मैं लिखूंगा टू एट थ्री। देखो एट टू से डिवाइड हो रहा है बट थ्री से नहीं हो रहा, तो टू एट थ्री अंडरलाइन कर दिया। अब आ जाते हैं फोर पे, टिक जिस पे किया हुआ है, फोर थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा, क्रॉस हो जाएगा, ठीक है। एट फोर से डिवाइड हो रहा है और नाइन से डिवाइड नहीं हो रहा, तो एक और पेयर मिल गया मुझे फोर एट नाइन का। ये चीज समझ आ रही है? एट जो है फोर से डिवाइड हो रहा है बट नाइन से डिवाइड नहीं हो रहा, ठीक है। अब आ जाते हैं इस फोर पे, फोर नाइन से डिवाइड नहीं हो रहा, क्रॉस हो जाएगा। टू जो है फोर से डिवाइड हो रहा है, वन से भी डिवाइड हो रहा है, तो ये टू क्रॉस हो जाएगा, ठीक है। ये पेयर हम नहीं लेंगे। उसके बाद एट जो है ये फाइव से डिवाइड नहीं हो रहा, होना चाहिए था, क्रॉस, ठीक है। ये टू जो है ये एट से डिवाइड हो रहा है बट इसके आगे कोई नंबर नहीं लिखा, ठीक है, तो हम कुछ कंसिडर नहीं करेंगे। इसका मतलब ऐसे सिर्फ दो ही केस बन के आ रहे हैं हमारे पास। तो मेरा इसका जो जवाब है क्वेश्चन नंबर टेंथ का वो है टू, बी ऑप्शन। क्या आया? B option. बोर्ड करते हैं क्लियर, चेक कर लेते हैं क्या यही आंसर है। यस, क्वेश्चन नंबर टेंथ का भी आंसर टू आया है। तो इस प्रकार से हमने dpq में दिए हुए पूरे दस क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। आपको Magnet Brains की जब वेबसाइट पे आप लोग विजिट करते हो ना, किसी भी चीज को वॉच करने के लिए कैसे आना है, तो आपको क्या करना है, गूगल राजा से पूछना है Magnet Brains. इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा, स्क्रॉल करेंगे, एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज के नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ntse, ठीक है। आप तैयारी कर रहे हैं ntse क्या, तो जैसे ही आप ntse क्लिक करते हैं आपके टीचर्स आपके सामने जो पूरी टीम ntse की तैयारी करा रही है, तो पूरे टीचर्स आपके सामने जो सैट की तैयारी करा रहे हैं और mat मतलब Stage 1 की जो तैयारी करा रहे हैं, आपको जिनकी वीडियो वॉच करनी है उस पर वॉच नाउ पे क्लिक करिए। उन टीचर द्वारा पढ़ाए हुए सारे टॉपिक्स आपके सामने, तो जैसे मेरे द्वारा mat में पढ़ाए हुए सारे टॉपिक्स हैं, आप स्क्रॉल अप करिए, वो सारे टॉपिक्स आपको दिखेंगे। तो आपको जिसकी वीडियो वॉच करनी है आप उस टॉपिक पर क्लिक कर दो, वीडियो रन होना स्टार्ट। आपको dpq के सॉल्यूशन देखने।
यहाँ पे एक ऑप्शन है सबसे लास्ट में, daily practice questions, ठीक है। तो डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको जो सा सॉल्यूशन देखना है आप उस पर क्लिक करिए, वीडियो रन होना स्टार्ट आपके सामने इस प्रकार से। तो घर बैठ के तैयारी करना अब Magnet Brains के साथ हो गया बहुत आसान, ठीक है, और वो भी पूरा हंड्रेड परसेंट फ्री। तो आपको इस इंफॉर्मेशन को एक तो अपने रिलेटिव्स को पास करना है, अपने फ्रेंड्स को पास करना है, उन बच्चों को पास करना है जो ntse की तैयारी करना चाहते हैं, मतलब जो ऐसे बच्चे जो सेवन्थ एट्थ नाइन्थ में हैं उन तक भी ये इंफॉर्मेशन पास करिए। कैसे करेंगे? शेयर को क्लिक करिए, लिंक जनरेट होगा, उस लिंक को आप किसी भी सोशल मीडिया व्हाट्सएप के थ्रू आप आ, शेयर कर सकते हैं। क्लियर है? जब भी किसी टीचर के वीडियो वॉच करें तो प्लीज उसको लाइक करते रहिए, सो that videos like करने से टीचर का मोटिवेशन और इंक्रीज होता है, आपके पास जल्दी वीडियोस आती हैं और जितनी जल्दी वीडियोस आएंगी आपको पहले मिले उसके लिए आपको चैनल भी सब्सक्राइब करना होगा। तो इतना आसान है Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे Magnet Brains के साथ पढ़ना। पूरी टीम लग के आपके साथ मेहनत कर रही है, बस आपको अब मेहनत करनी है हमारे साथ। तो together we can win. Video की स्टार्टिंग हमने यहीं से की थी, अंत यहीं पे कर रहे हैं। मिलते हैं नए टॉपिक में। Bye and take.